Hello friends, welcome back to PC Study channel. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि यूपी polytechnic में इस बार 3rd round में kitne rank वालों को college मिल सकता है, राइट। और college मिलने के बाद आप जब एडमिशन कराने जाओगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाओगे तो कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है। डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट डॉक्यूमेंट के कारण एडमिशन नहीं ले पाते हैं, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट बहुत ज़रूरी है, अभी से तैयार रखना आप, ठीक है। सबसे पहले डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में ही बात कर लेते हैं। तो एडमिशन फॉर्म, ठीक है, ये आपको एडमिशन के टाइम लगेगा, ठीक है। एडमिशन फॉर्म, एडमिट कार्ड, ये आपको जो लगेगा एडमिशन के टाइम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दोनों के टाइम लगेगा। rank कार्ड, ये आपको दोनों टाइम लगेगा, एडमिशन टाइम और document verification time. Document verification letter, ये आपको लगेगा एडमिशन के टाइम, ठीक है। ऑनलाइन फी पेमेंट रिसिप्ट, ये भी आपको लगेगा, एडमिशन टाइम लगेगा, ठीक है। और आप जो है डीवी के टाइम भी पेमेंट करोगे तो ये देना पड़ेगा, दोनों टाइम लगेगा, ठीक है। उसके बाद टेंथ का जो मार्कशीट है वो आपको polytechnic के लिए देना है, ठीक है। यदि आप एल से हो तो ट्वेल्थ का दो या फिर आईटीआई का दो, ठीक है। और मार्कशीट के साथ आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड भी देना पड़ेगा। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है, ई डब्ल्यू एस भी लेके जा सकते हो यदि आपके पास, यदि अवेलेबल है, यदि आपको ज़रूरी है ई डब्ल्यू एस का, यदि आपको ई डब्ल्यू एस से college मिला है तो देना पड़ेगा ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, ठीक है ना। आधार कार्ड लेके जाना है, T C, S L C, C L C, ये आपको लगेगा एडमिशन के टाइम, ना कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम, ठीक है ना। मेडिकल सर्टिफिकेट लेके जाना है, उसके बाद एंटी रैगिंग लेके जाना है, पासपोर्ट साइज, ये आपको दोनों टाइम लेके जाना पड़ेगा, ठीक है ना। सो इतना ओवरऑल आपका डॉक्यूमेंट लिस्ट था, इससे बाहर कुछ भी नहीं लगेगा, ठीक है। आप इसको लेके जाओ, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन दोनों के टाइम काम आ जाएगा। अब बात करते हैं 3rd round में kitne rank वालों को college मिल सकता है। तो देखो, यूआर से हो तो चालीस से पचास हज़ार तक तो मिल ही जाएगा, और ये तब मिलेगा जब आप सारा college फिल करते हो। ओबीसी के लिए पचपन से पैंसठ से सत्तर हज़ार भी मिल जाएगा, ओबीसी के लिए पैंसठ हज़ार तक तो मिल ही जाएगा यदि आप सारा college फिल करते हो, सत्तर हज़ार भी मिल सकता है। एस सी एस टी के लिए मिल जाएगा पचहत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार के आसपास मिल जाएगा, पैंसठ से अस्सी हज़ार बोल सकते हैं, ठीक है ना। और फीमेल के लिए, फीमेल यदि ऑल कैटेगरी सेम नहीं रहता है, ठीक है ना। फीमेल के लिए यदि मानो आप ओबीसी से हो, ठीक है, तो आपको यहाँ पे जो है मिल जाएगा अड़सठ हज़ार से, अड़सठ हज़ार से यहाँ पे आपको मिल जाएगा अस्सी हज़ार के आसपास, ठीक है। और यदि आप एस सी एस टी से हो तो एक लाख प्लस वाले को मिल जाएगी, ठीक है। ई डब्ल्यू एस से हो तो भी आपको एक लाख प्लस मिल जाएगा, मतलब एक लाख बीस हज़ार, दस हज़ार तक मिल जाएगी, ठीक है। और बॉयज़ जो हैं एस सी एस टी से हैं उसको भी यहाँ पे एक लाख दस हज़ार, पंद्रह हज़ार तक मिल जाएगी। और जो गर्ल्स एस सी एस टी हैं उसको यहाँ पे एक लाख तीस हज़ार से एक लाख पैंतीस हज़ार तक मिल जाएगी, ठीक है। ओवरऑल यही था 3rd round का कट ऑफ, और कल Result आएगा देख लेना। बाकी आपको यदि Result चेक करना है तो यहाँ से 2nd round का मेंशन है, ये 3rd round का मेंशन हो जाएगा, ठीक है। Result आने टाइम तो आप यहाँ से चेक कर लेना। 3rd round का अलॉटमेंट लेटर लिंक यहाँ पे दिया गया।
सो, इतना ही था वीडियो में। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें जिससे मैं आपका डाउट क्लियर कर सकूं। सो, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। So thank you so much, thank you.